आज हम पढ़ेंगे बुद्धि के सिद्धांत। यहाँ से हम वीडियो से स्टार्ट कर रहे हैं बुद्धि के सिद्धांत। पहला हम पढ़ेंगे अल्फ्रेड बिने के बारे में और इनसे थोड़े से रिलेटेड तथ्य। तो अल्फ्रेड बिने का जन्म हुआ था 8 जुलाई अठारह सौ सत्तावन में, मृत्यु हुई थी 18 अक्टूबर 1911 में और ये फ्रांसीसी मनोवैज्ञानिक थे। प्रथम बुद्धि मापनी अर्थात प्रथम बुद्धि परीक्षण किसने किया था? अल्फ्रेड बिने ने। तो इसने इन्हें बुद्धि मापनी या बुद्धि परीक्षण का जनक भी कहा जाता है। अगर आपसे क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि बुद्धि मापनी या बुद्धि परीक्षण का जनक किसे कहा जाता है, किसे कहा जाता है? अल्फ्रेड बिने को। तो पहला परीक्षण कौन सा था? बिने साइमन परीक्षण। साइमन इनके सहयोगी थे। ये परीक्षण किया गया था 1905 में। और ये किस आयु वर्ग के लिए था? तीन से, कहीं कहीं तीन से चौदह दिया है, कहीं कहीं तीन से सोलह भी दिया है। तो इसमें आप कंफ्यूज ना हो, अगर तीन से चौदह भी आता है तो भी सही है, तीन से सोलह आता है तो भी आप सही मान सकते हैं उसे। नेक्स्ट है मंद बुद्धि बालकों को इन्होंने तीन समूहों में बांटा है। पहला जड़ बुद्धि अर्थात इडियट्स, दूसरा हीन बुद्धि इम्बेसिल्स, तीसरा है मूढ़ बुद्धि मोरोन्स। अब इन्होंने इसमें कुछ पद प्रयुक्त किए, वो कौन से थे? सरलता से कठिनता की ओर इन्होंने तीस पदों का प्रयोग किया। तो अगर आपसे पूछ लिया जाता है कि बिने साइमन परीक्षण में कितने पदों का प्रयोग किया गया है, तो कितने का किया गया है? तीस। अब आता है फिर संशोधित बिने साइमन बुद्धि परीक्षण, जो दिया था इन्होंने 1908 में। इसमें कुल पद कितने थे? 59। अब इस परीक्षण में सर्वप्रथम मानसिक आयु के कारक का प्रयोग हुआ, अर्थात मानसिक आयु शब्द का जो सबसे पहले प्रयोग हुआ था वो कौन से में हुआ था? संशोधित बिने साइमन परीक्षण में। और इसका सबसे प्रथम प्रयोग किसने किया था? अल्फ्रेड बिने ने 1908 में। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि मानसिक आयु शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया, वो किसने किया है? अल्फ्रेड बिने ने 1908 में। अगला आता है पुनः संशोधित बिने साइमन बुद्धि परीक्षण, इसे दिया गया था 1911 में। इसमें बुद्धि को तीन भागों में बांटा गया है। पहला सामान्य बुद्धि, दूसरा श्रेष्ठ बुद्धि, तीसरा मंद बुद्धि। अब मैं कुछ और मुख्य बातें इसके बारे में आपको बता देता हूँ कि बुद्धि की ओर सर्वप्रथम ध्यान आकर्षित किसने किया था? इंग्लैंड के फ्रांसिस गाल्टन ने अठारह में। ये चीज ध्यान रखना कि फ्रांसिस गाल्टन ने सबसे पहले बुद्धि की ओर ध्यान आकर्षित किया था। सबसे पहली बुद्धि पर आधारित पुस्तक कौन सी थी? मेंटल टेस्ट एंड मेजरमेंट, जो 1890 में पेनिस पेनिसिल्वेनिया विश्वविद्यालय में कैटल द्वारा प्रकाशित की गई थी। अब आता है नेक्स्ट, बुद्धि लब्धि शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया? बुद्धि लब्धि शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किया था विलियम स्टर्न ने। और बुद्धि लब्धि का सर्वप्रथम सूत्र किसने दिया था? वो भी दिया था स्टर्न व कुहुलमान ने 1912 ईस्वी में। और जो सूत्र था वो था आई क्यू बराबर M A upon C A. अगला है स्टैनफोर्ड बिने परीक्षण, जिसे टर्मन बुद्धि परीक्षण भी कहा जाता है। ये 1916 में अमेरिकी मनोवैज्ञानिक टर्मन ने स्टैनफोर्ड विश्वविद्यालय अमेरिका में किया था।
तो कई बार ये भी चीज़ पूछी जाती है, स्टैनफोर्ड बिने परीक्षण कब हुआ था? वो हुआ था 1916 में। इसमें जो कुल प्रश्न थे वो थे नब्बे। इसमें बिने साइमन परीक्षण के मात्र 19 प्रश्नों को ही लिया गया था। जो बिने साइमन परीक्षण 1908, 1911 में हुए हैं, उनमें से केवल इन्होंने 19 प्रश्नों को लिया था। और ये एक शाब्दिक परीक्षण है। तो अगर आपसे पूछ लिया जाता है कि स्टैनफोर्ड बिने परीक्षण कैसा परीक्षण है, तो वो कैसा है? शाब्दिक परीक्षण। अब इसका जर्मन संशोधन किसने किया था 1913 में? बोवर टागा ने। जो हमारा साइमन बिने परीक्षण था, संशोधित साइमन बिने परीक्षण, उसका जर्मन संशोधन किया था 1913 में बोवर टागा ने। और अमेरिका में लंदन संशोधन किसने किया था? 1922 में बर्ट ने। और परीक्षण का वर्तमान संशोधन जो इस टाइम चला आ रहा है वो कौन सा है? 1960 में स्टैनफोर्ड विश्वविद्यालय ने। अब एक चीज और देख लेते हैं कि संशोधित बुद्धि लब्धि का सूत्र किसने दिया था? किसने दिया है? टर्मन ने 1916 में। तो कई बार इस चीज में हम कंफ्यूज हो जाते हैं कि मेंटल एज किसने दी है, तो मेंटल एज दी है बिने ने। आईक्यू का सबसे पहला फॉर्मूला दिया था या बुद्धि लब्धि शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किया था स्टर्न ने। और आईक्यू का संशोधित फॉर्मूला जिसमें 100 से गुणा करके फॉर्मूला जो दिया गया है वो किसने दिया है? वो दिया है टर्मन ने। अब बिने के अनुसार बुद्धि तर्क निर्णय व आत्मचिंतन की योग्यता एवं क्षमता है, अर्थात बुद्धि तर्क निर्णय एवं आत्मचिंतन की योग्यता एवं क्षमता है। तो ये कभी कभी पूछ लिया जाता है। अब इन्होंने एक सिद्धांत दिया था बुद्धि का, जिसे कहा जाता है एक तत्व सिद्धांत, एक कारक सिद्धांत, इकाई सिद्धांत, निरंकुशवादी सिद्धांत और यूनिफैक्टर थ्योरी। इनमें से किसी भी नाम से वो पूछ सकता है कि ये किसका है। प्रतिपादक कौन थे? अल्फ्रेड बिने 1911 में। इनकी मृत्यु से कुछ टाइम पहले ही इन्होंने ये दिया था। 1911 में इनकी मृत्यु हो गई थी अक्टूबर के महीने में, तो उससे जस्ट पहले ही इन्होंने ये सिद्धांत दिया था। और इसके समर्थक जो थे अमेरिका के टर्मन, जर्मनी के एविंगहास और स्टर्न थे। इन्होंने बताया कि बुद्धि एक तत्व के रूप में होती है, अर्थात सामान्य तत्व जिसके टुकड़े नहीं किए जा सकते। वो एक तत्व कौन सा है? सामान्य तत्व। इन्होंने बुद्धि को बस एक सामान्य तत्व के रूप में बताया जिसके टुकड़े नहीं किए जा सकते। और बुद्धि के बारे में बिने ने कहा है कि बुद्धि व्याख्या निर्णय की योग्यता होती है। टर्मन के अनुसार विचार करने की योग्यता होती है। स्टर्न के अनुसार नवीन परिस्थितियों के साथ समायोजन करने की योग्यता बुद्धि कहलाती है। और आपको मैंने ये पहले बता चुका हूं कि बुद्धि के मापन क्षेत्र के जनक, बुद्धि परीक्षणों के जनक कौन है? अल्फ्रेड बिने।